नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal आजकल दिल्ली में उनका मन नहीं लग रहा है। कभी पंजाब तो कभी छत्तीसगढ़, अब न जाने गुजरात जाएंगे, राजस्थान जाएंगे, हरियाणा जाएंगे, लेकिन तीन दिनों तक पंजाब में घूमते रहे, आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं के साथ फर्जीवाड़े पर बातचीत करते रहे और उसके बाद आए तो फिर छत्तीसगढ़ की यात्रा पर, यानी कि चुनाव प्रचार करना दिल्ली के मुख्यमंत्री का नहीं, आम आदमी पार्टी के मुखिया का काम है। लेकिन फिर भी केजरीवाल को अभी दिल्ली में मन नहीं लग रहा। उसके पीछे का एक बड़ी वजह यही है कि आजकल दिल्ली में जो चल रहा है उससे Arvind Kejriwal की परेशानी बढ़ी हुई है। एक के बाद एक, एक के बाद एक Arvind Kejriwal के ऊपर एक्शन लिया जा रहा है। चाहे शराब घोटाले की ही बात करें, उसमें भी केजरीवाल के चहेते के ऊपर एक्शन हुआ, क्योंकि अल्पसंख्यक आयोग में, दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग जो है उसमें यह फर्जी मेल भेज भेज कर पॉलिसी को बनाने के लिए एक नया आधार तैयार कर रहा था। उधर के कविता को दिल्ली बुलाया गया, सुप्रीम कोर्ट ने 10 दिन की राहत दी है, लेकिन कब तक ये राहत मिलेगी, आना ही पड़ेगा। और अब तो एक और फाइल Arvind Kejriwal की खुल गई है और वो है बंगला, यानी शीश महल की फाइल फिर से खुलने वाली है। और इसलिए Arvind Kejriwal ने National Capital Civil Services Authority, जो ट्रांसफर पोस्टिंग और आईएएस आईपीएस अधिकारियों से लेकर डिसिप्लिनरी एक्शन लेने के लिए बनाई गई है, जिसमें तीन लोग शामिल होते हैं, यानी दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी नरेश कुमार अभी हैं, दूसरे तरफ जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी होम हैं अश्विनी कुमार, और तीसरे जो नाम इसमें है वो है Arvind Kejriwal का। इन तीनों की बैठक होनी जरूरी होती है दिल्ली के कामकाज को देखने के लिए। लेकिन होता यह है कि यह बैठक से Arvind Kejriwal भाग रहे हैं और उधर अश्विनी कुमार ने एक नोटिस जारी करके फिर से दिल्ली के सीएम के शीश महल की फाइल खोल दी है। नोटिस ऐसी है जिसमें एक एक मामले की तफ्तीश के लिए जानकारी दी गई है और इसलिए Arvind Kejriwal घबरा गए। अब तो ये नोटिस जारी हो गई है, अब इस पर तो चर्चा होनी चाहिए और इसलिए हार पार के Arvind Kejriwal ने सोच लिया कि अब कोई चारा नहीं है, अब तो बैठक करनी पड़ेगी। और इसलिए NCCS यानी National Capital Civil Services Authority की बैठक के लिए मंजूरी दे दी। 20 सितंबर को 4 बजे शाम को मुख्यमंत्री आवास पर यह बैठक होगी। लेकिन इससे पहले पांच बार उन्होंने बैठक को टरका दिया है। 29 जून को जो लास्ट बैठक हुई थी उसके बाद से कोई बैठक नहीं हुई है। 29 जून की बैठक के बाद अरविंद केजरीवाल बाहर निकले और बोलना शुरू कर दिया कि ये तो डेमोक्रेटिक तरीके से चुनी हुई सरकार के खिलाफ है, क्योंकि मुख्यमंत्री के ऊपर दो अधिकारियों को रख दिया गया है। वहां जो फैसला होगा बहुमत से होगा, और बहुमत किसका है? अधिकारियों का, यानी एक चीफ सेक्रेटरी का और एक जो होम डिपार्टमेंट के प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं उनका। इसलिए अगर असहमति आगे बढ़ती है तो फिर इस पर फैसला एलजी को लेना है। मतलब केजरीवाल के हाथ में कुछ नहीं है, मीटिंग करें, अपनी सहमति दें, और सहमति देना उनकी मजबूरी है। लेकिन फिर भी अरविंद केजरीवाल 29 जून के बाद से बैठक ही नहीं ले रहे थे। बार-बार कहा जा रहा था एनसीसीएस के बैठक लीजिए, लेकिन बैठक के लिए पोस्टपोन कर रहे थे, हर बार डेट को आगे बढ़ाना, और इसलिए पांच बार बैठक रद्द हो चुकी थी। और इसका परिणाम क्या हुआ? परिणाम तो यही हुआ कि दिल्ली में 21 अधिकारी ऐसे हैं जो पोस्टिंग के लिए छटपटा रहे हैं, उनके पास पोस्टिंग है ही नहीं। वो दिल्ली ट्रांसफर तो हो गया लेकिन कोई पद नहीं मिला है। इसमें आईएएस अधिकारी भी हैं, डैनिक्स कैडर के अधिकारी भी हैं दो, और 10 अधिकारी डैनिक्स के जो हैं वो एडहॉक वाले हैं, आईएफएस अधिकारी भी हैं, आईएएस अधिकारी भी हैं। टोटल 21 ऐसे अधिकारी हैं जिनको काम नहीं दिया जा रहा है, वेतन दिया जा रहा है। और ये लोग केजरीवाल को बार-बार ये कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री आप बैठक लीजिए और नहीं तो फिर हम आपके खिलाफ एक्शन लेंगे। लेकिन इस बीच जो बात चली वो है बैठक की, और नेशनल कैपिटल टेरिटरी के सिविल सर्विसेज अथॉरिटी की जो बैठक होनी है उस बैठक में 20 सितंबर की बैठक में ये एजेंडा तय किया गया है 4-5, और उसमें से एक एजेंडा यही है, यानी दिल्ली के सीएम के बंगले को लेकर, क्योंकि अश्विनी कुमार ने साइन कर दिया है उस फाइल के ऊपर जिसमें 5 बड़ी वजह बताई गई है और उसमें इन्वेस्टिगेशन का तरीका बताया गया है कि कैसे दिल्ली सरकार के सीएम ने अपने बंगले को रिनोवेट करवाने में फिजूल खर्ची की, करोड़ों रुपया खर्च किए हैं, और उसमें जो 4-5 कंसर्न हैं उस पर चर्चा अरविंद केजरीवाल के सामने होगी। अरविंद केजरीवाल बेशर्मी के साथ ये कहने पर मजबूर हो जाएगा कि इसमें मेरी कोई भूमिका नहीं है, पीडब्ल्यूडी की भूमिका है और कंस्ट्रक्शन करने वाले इंजीनियर की भूमिका है। जिन लोगों ने इसके लिए टेंडर निकाले उसकी भूमिका है, हमारी कोई भूमिका नहीं है। ये बेशर्मी से जरूर कहेगा, लेकिन ओरिजिनल फाइल Arvind Kejriwal मांगने की कोशिश कर रहा है, जबकि अश्विनी कुमार ओरिजिनल फाइल सामने नहीं रख रहे हैं, क्योंकि ये वही फाइल है जिसकी चोरी के लिए रातों रात विजिलेंस डिपार्टमेंट में लोग गए थे, उसके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज किया गया था और इसीलिए विजिलेंस के जो स्पेशल सेक्रेटरी राजशेखर हैं उनका ट्रांसफर भी किया गया था ताकि ये पूरा का पूरा मामला दब के रह जाए, दबाने की कोशिश हो। लेकिन इसमें जो बैठक होने वाली है उसका एजेंडा एक सबसे बड़ा है केजरीवाल के शीश महल पर। उसमें पहला कंसर्न फिजूल खर्ची को उठाया गया है कि इस आवास को बनाने में जो पैसे खर्च हुए हैं वो क्या ओरिजिनल हैं, इतने में ही हो सकता है, या ये पैसा काफी बढ़ा चढ़ा के खर्च किया गया है। जो बेल्जियम से मार्बल्स मंगवाए गए हैं उसकी क्या जरूरत थी, या फिर इस बात पर भी चर्चा होगी और इन्वेस्टिगेशन की दिशा तय होगी कि ये जो खर्च किए गए हैं वो वास्तविकता में वही खर्च है या फिर खर्च कुछ और हुआ है, बिल कुछ और बना है, यानी करोड़ों का इसमें घोटाला भी हुआ है। दूसरी बात जोनल प्लान को लेकर है कि सीएम का आवास जो बना है उसका प्लानिंग क्या थी, वो जोनल प्लान की बात इसमें शामिल की गई है कि जो रेसिडेंस बनाया गया वो तय एरिया में था और जो कैटेगरी तय की गई है वो कैटेगरी Arvind Kejriwal के लिए है, क्योंकि दिल्ली के सीएम यूनियन टेरिटरी का सीएम है और इसको टाइप 6 बंगला मिलना चाहिए, लेकिन टाइप 8 कैटेगरी का बंगला Arvind Kejriwal के पास है। उसी तरीके से Arvind Kejriwal के जो पर्सनल सेक्रेटरी है, पॉलिटिकल एडवाइजर है विभव, उसके पास भी जो बंगला है वो कैटेगरी से ऊपर का है, टाइप 6 कैटेगरी उसको भी मिला हुआ है। यहां तक कि एक बंगला तो और है जिसको फर्जी तरीके से राघव चड्ढा ने लिया है और वो राज्यसभा सेक्रेटरी को झूठी बात बताकर, क्योंकि उसमें जो कैटेगरी तय की गई थी उसमें इसने बताया ही नहीं कि हम विधायक ज्यादा दिनों तक नहीं रहे थे, 5 साल विधायक नहीं रहे थे, सिर्फ ये लिखा पूर्व विधायक और राज्यसभा सांसद, कैटेगरी अपने आप बढ़ गई। ये फर्जीवाड़े की भी जांच हो रही है और उसमें मामला कोर्ट के में भी चल रहा है। लेकिन इस बीच Arvind Kejriwal के शीश महल पर एक और तीसरा जो कंसर्न रखा गया है वो है फॉरेस्ट इन्वायरमेंट क्लियरेंस को लेकर कि जो Arvind Kejriwal का बंगला बनाया गया उसका विस्तार किया गया, रिकंस्ट्रक्शन की गई, तो उसमें कितने पेड़ काटे गए हैं, आसपास के क्षेत्रों का नुकसान किया गया है और पर्यावरण से संबंधित मामले की भी इसमें जांच होगी कि उसके लिए परमिशन कहां से ली गई है। ये सारे के सारे मामले अश्विनी कुमार उठाने वाले हैं। Arvind Kejriwal बैठक के लिए तैयार तो हो गया है और 20 सितंबर की तारीख दे दिया है, लेकिन भरोसा इस बात का नहीं है कि इस बार भी बैठक हो, क्योंकि 29 जून के बाद ऐसे डेट तो 5 बार आ चुके हैं। 5 बार अरविंद केजरीवाल ने डेट दिया और जब तारीख नजदीक आई तो उसके बाद वो पलट गया कि अभी बैठक नहीं कर सकते। इसमें अरविंद केजरीवाल ने जो अपना कंसर्न उठाया है उसमें इस शीश महल के फाइल, ओरिजिनल फाइल है, वो दिखाने की भी बात मांगी है और उसके साथ ये कहा है कि कितने ऐसे आईएएस अधिकारी हैं, डायनेक्स कैडर के अधिकारी हैं जो अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग करना है। उसके बाद इन दोनों अधिकारियों ने, यानी कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी और चीफ सेक्रेटरी ने जो बात और कही है कि आप देखिए सीएम भ्रष्टाचार की बात करते हैं लेकिन लोकपाल पर चर्चा करने के लिए तैयार नहीं है। सीएम हमेशा कहते हैं हम दिल्ली में भ्रष्टाचार को मुक्त कर देंगे, दिल्ली को भ्रष्टाचार से, लेकिन सबसे ज्यादा भ्रष्टाचार है। यहां पर एक फाइल और है जो रानी झांसी फ्लाईओवर को लेकर है, वहां पर अनियमितता हुई थी और उसका मामला भी चल रहा है जिसमें कई अधिकारियों के ऊपर कार्रवाई होनी है। यही नहीं, एक और मामला है फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी का। फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी के कुछ अधिकारियों के खिलाफ अनुशासनहीनता का मामला आया है, डिसिप्लिनरी एक्शन उसके खिलाफ लेना है। अब इसके लिए भी जरूरी है कि केजरीवाल से परमिशन हो, यानी कि दिल्ली के सीएम से परमिशन हो। लेकिन अरविंद केजरीवाल जब बैठक ही नहीं लेगा तो चीफ सेक्रेटरी, प्रिंसिपल सेक्रेटरी अकेले कैसे फैसला ले सकते हैं? यह अरविंद केजरीवाल की अपनी चाल और चरित्र है जो कि बार-बार कहता है कि एलजी अधिकारियों का ट्रांसफर पोस्टिंग कर रहे हैं, एलजी अधिकारियों को सस्पेंड कर रहे हैं, एलजी हमारे इंटर्न्स का पेमेंट बंद कर रहे हैं, एलजी हैं जो हमारे लोगों से अधिकार छीन रहे हैं। लेकिन अगर ऐसा नहीं करेंगे तो ये अरविंद केजरीवाल ऐसा व्यक्ति है कि दिल्ली को बेचकर खा जाएगा और सामने से ऐसा कहेगा कि उसके जैसा कट्टर ईमानदार तो कोई है ही नहीं। अब शीश महल की फाइल खुल गई है और केजरीवाल के ऊपर एक आफत आने वाला है, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन की दिशा जिस तरीके से है उसमें तो ये साफ तौर पर कहा जा सकता है कि केजरीवाल से भी पूछताछ होगी कि आपका इसमें आपकी भूमिका क्या थी, आपने देखा नहीं कि आपके आवास में इतने करोड़ों करोड़ के सामान जो लग रहे हैं उसके परमिशन क्या दिया जा सकता है, और अगर इसका विस्तार किया जा रहा है तो भी आपको इस पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि ये आप ही का आवास है और आप ही ये दिल्ली के सीएम भी हैं, परमिशन की फाइल आपसे गुजरती है। तो पूछताछ की प्रक्रिया शुरू होगी और अब केजरीवाल नए मुसीबत में फंसने वाला है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लाते रहें। धन्यवाद।